Hello students, this is Abhishek here और स्वागत है आपका हमारे चैनल study class पे। तो जैसा कि आप सबने थंबनेल में देख लिया है कि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारा प्रश्न पत्र पांच, जी हाँ, प्रथम वर्ष का प्रश्न पत्र क्रमांक पांच है, जिसका पाठ्यचर्या में सूचना एवं सम्प्रेषण तकनीकी का एकीकरण, यानी जिसे कंप्यूटर भी कहा जाता है, आईसीटी भी कहते हैं बहुत सारे लोग। तो इस विषय के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर जो आने वाली डीएड की परीक्षा के लिए सबसे महत्वपूर्ण है वो बताने जा रहा हूं। तो इस वीडियो को देखकर आप सभी चारों इकाइयों के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को समझ लेंगे कि यही प्रश्न सबसे पहले पढ़ने हैं, क्योंकि यही प्रश्न आने की पूरी पूरी संभावना है और बार बार ये पूछे गए हैं, साथ ही साथ पीवाईक्यू भी है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और सीधा सीधा आ जाते हैं हम इकाई एक पर। जी हाँ, हमारी जो इकाई एक है जिसका नाम है स्कूल शिक्षा में सूचना सम्प्रेषण तकनीकी आधार। इस इकाई से आपको पहला प्रश्न पूछ सकता है जो कंप्यूटर क्या है, उसकी अवधारणा एवं उसकी विशेषताओं को समझाइए। ठीक है, हर इकाई से मैं दस क्वेश्चन बताऊंगा, तो वो आपको दस सबसे पहले पढ़ने हैं। ठीक, तो कंप्यूटर क्या है, इसकी परिभाषा, कंप्यूटर की अवधारणा और उसकी विशेषता को समझाइए। दूसरा, आधुनिक समाज में कंप्यूटर की उपयोगिता पर निबंध लिखिए। मतलब अभी मॉडर्न समाज में, अभी के जमाने में कंप्यूटर की क्या क्या यूज है, उपयोगिता, वो लिखना है। फिर विंडोज से आप क्या समझते हैं, ये आईएमपी है, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है, टेक्निकल क्वेश्चन है। विंडोज क्या होते हैं, विंडोज से आप क्या समझते हैं, उसकी विशेषताओं को लिखिए। फिर एमएस वर्ड की कार्यविधि बतलाइए, एमएस वर्ड कैसे काम करता है, ये भी कंप्यूटर का एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है जिसे एमएस वर्ड कहते हैं। ठीक है, विंडोज भी ऐसा ही है। तो ये सब इंपॉर्टेंट है, जो आपको ऐसे विंडोज सॉफ्टवेयर ऐसे कुछ दिखे ना अलग से वर्ड, इनको जरूर पढ़ के जाइएगा। फिर इंटरनेट क्या है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, very very important question. Internet क्या है, इसकी आवश्यकता तथा इसका महत्व पर प्रकाश डालिए। फिर कंप्यूटर की विशेषताएं या कंप्यूटर के गुण लिखिए या कंप्यूटर की सीमाएं लिखिए, ऐसा भी सवाल आपको पूछ सकता है। ठीक है, ये भी ध्यान रखना, कंप्यूटर की सीमाएं का भी, भी सवाल पूछ सकता है, कंप्यूटर की सीमाएं क्या है, लिमिट्स क्या है कंप्यूटर की। ठीक, कंप्यूटर से होने वाली हानियों पर एक टिप्पणी लिखिए, यानी कंप्यूटर का जो नकारात्मक प्रभाव है, उससे जो नुकसान होता है वो लिखने के लिए भी आ सकता है, ध्यान रखेंगे। फिर एमएस पावर पॉइंट क्या है, जैसे एमएस वर्ड है, जैसे कि हमने इसके पहले इंटरनेट देखा, विंडोज देखा, वैसे ही एमएस पावर पॉइंट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी सवाल आपको पढ़कर जाना है। फिर ई लर्निंग में शैक्षिक तकनीकी किस प्रकार सहायक होती है, ई लर्निंग यानी इंटरनेट से पढ़ना, ऑनलाइन पढ़ना, ये शैक्षिक तकनीक, ये जो टेक्निक है, ये जो टेक्नोलॉजी है, ये किस प्रकार से हेल्प करती है पढ़ाई लिखाई में। फिर सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं, सॉफ्टवेयर क्या होता है, इसे कैसे कहते, इसे चलाते कैसे हैं, क्या होता है, इसके क्या क्या गुण होते हैं, ये सारी विशेषताएं वगैरह आप पढ़कर जाना जरूर, सॉफ्टवेयर के बारे में जरूर पढ़कर जाना। फिर आते हैं इकाई दो पर। इकाई दो जिसका नाम है भाई सूचना एवं सम्प्रेषण तकनीकी आधारित शिक्षण अधिगम प्रक्रिया। जी हाँ, सूचना एवं सम्प्रेषण तकनीकी आधारित शिक्षण अधिगम प्रक्रिया। इससे पहला सवाल इंपॉर्टेंट, शिक्षा में सूचना एवं सम्प्रेषण तकनीकी के महत्व को बतलाइए। शिक्षा में सूचना और सम्प्रेषण तकनीक का महत्व क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है। दूसरा भाई, सोशल वेबसाइट्स क्या है, इनकी उपयोगिता पर निबंध लिखिए। सोशल वेबसाइट्स क्या होती है, सोशल वेबसाइट जैसे फेसबुक, व्हाट्सअप, स्नैपचैट, ये क्या है, इंस्टाग्राम, ये सब है क्या, तो इन सोशल वेबसाइट्स क्या है, इनकी उपयोगिता पर निबंध लिखिए। सोशल वेबसाइट से याद आया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है हमारे इंस्टाग्राम पेज की, आप हमें वहां जरूर फॉलो करें। टेलीग्राम के लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन करें, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। फिर इंटरनेट द्वारा प्रदत्त सुविधाएं कौन सी है, इंटरनेट से कौन कौन सी फैसिलिटी मिलती है, वो सवाल। ई अधिगम के लाभ बतलाइए, ई अधिगम करने से, इंटरनेट पे पढ़ने से क्या फायदे होते हैं, सूचना तकनीक क्या है, सूचना की तकनीकी क्या है, ये सवाल पूछ सकता है। ई अधिगम की विशेषताएं बतलाइए, ई अधिगम के लाभ और ई अधिगम की विशेषताएं, ध्यान रखिएगा। ई अधिगम से या ई लर्निंग भी इसको बोलते हैं, ई अधिगम को ई लर्निंग भी बोलते हैं, तो ये ध्यान में रखिएगा। नाम अगर बदल के आए तो भी आपको सवाल यही पढ़ना है, उत्तर ये लिखना है। ईमेल क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे एम एस वर्ड था, सॉफ्टवेयर था, वैसे ही ईमेल क्या है ये भी ध्यान रखना। जीमेल में होता है ना ईमेल, हम किसी को चिट्ठी लिखते हैं, इसको इलेक्ट्रॉनिक चिट्ठी कहते हैं ईमेल को, एक्चुअल में इलेक्ट्रॉनिक संदेश। एम एस वर्ड क्या है, पहले भी मैं बता चुका हूं ये सवाल, एम एस वर्ड जरूर पढ़कर जाना, ठीक। शिक्षक एवं छात्रों के लिए शैक्षिक तकनीकी आवश्यकता बतलाइए, यानी जो टीचर है, जो स्टूडेंट्स है, उनके लिए अभी इस तरह की टेक्नोलॉजी, शिक्षा की टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर हो गया, मोबाइल हो गया, ऑनलाइन एजुकेशन हो गया, उससे क्या महत्व है। फिर मल्टीमीडिया पुस्तक क्या होती है, मल्टीमीडिया क्या होती है, यानी जो बुक्स पीडीएफ के फॉर्म इंटरनेट पर अवेलेबल होती है ऑनलाइन, जिसे हम पढ़ सकते हैं या डाउनलोड कर सकते हैं, उसे मल्टीमीडिया पुस्तक कहते हैं। तो वो क्या है इसके बारे में बतलाइए। इस प्रकार का भी क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। फिर आगे बढ़े, बात करें इकाई तीन की। इकाई तीन भी बहुत महत्वपूर्ण है। इकाई तीन जिसका नाम है सूचना एवं सम्प्रेषण तकनीकी आधारित आकलन या मूल्यांकन। सूचना और सम्प्रेषण पर जो आधारित, इस टेक्नोलॉजी पर आधारित जो आकलन होता है, जो मूल्यांकन होता है, वो आपको पूछ सकता है, ठीक है। तो यहां से क्या क्या पूछ सकता है आपको। पहला प्रश्न, भाई विद्यार्थियों के अधिगम का मूल्यांकन करने के विभिन्न तकनीक को बतलाइए। यानी स्टूडेंट्स का जो आकलन करना होता है, मूल्यांकन करना होता है, उसके लिए जो टेक्निक है ना वो बतलाइए अलग अलग। फिर मूल्यांकन आकलन में बदलाव के आधारों का विस्तृत उल्लेख कीजिए। तो मूल्यांकन और आकलन में जो बदलाव होता है वो बदलाव किस आधार पर होता है उसके बारे में भी पूछ सकता है आपको। फिर आपको पूछ सकता है कि सूचना एवं सम्प्रेषण तकनीक आधारित परीक्षण निर्माण के निम्न टूल्स पर टिप्पणी कीजिए, ठीक है। सूचना एवं सम्प्रेषण तकनीकी आधारित परीक्षण निर्माण यानी मूल्यांकन करने के लिए, परीक्षण के लिए कुछ ऑनलाइन चीजें बनी हैं, जैसे कि hot potatoes, Google, survey monkey, ये ऐप्स की तरह है, ये वेबसाइट्स हैं, ठीक है। इनका क्या नाम, रोल, इनका क्या क्या रोल है, क्या भूमिका है, क्या ये करते हैं, लिख सकते हैं। गूगल के बारे में तो जानते ही जानते हो आप, इनके बारे में थोड़ा सा पढ़कर जरूर जाना। फिर ई पोर्टफोलियो से क्या आशा है, ई पोर्टफोलियो क्या होता है। पोर्टफोलियो जो होता है नॉर्मल वही ये भी है, पर ये ऑनलाइन होता है, सब कुछ ऑनलाइन दर्ज होता है, ये ध्यान रखना इंटरनेट पर, ठीक है, जिसको कभी भी आप देख सकते हैं। कंप्यूटर आधारित परीक्षा या ई परीक्षा प्रणाली क्या है, सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होता है ना, बहुत सारे एग्जाम, चाहे आपका टीईटी हो, सीटेट हो, भाई ये सब सारी चीजें सीबीटी मोड ही होती है आजकल, यानी कंप्यूटर आधारित ही होती है। कंप्यूटर पर क्लिक कर दो, चार ऑप्शन है ना, सीधा। अब पेन पेपर वाला सिस्टम खत्म हो गया। तो वो कंप्यूटर आधारित परीक्षा क्या होती है वो बताने के लिए बोला गया है, उसकी विशेषताएं क्या होती है भी बतलाइए, ये जरूर पढ़कर जाना। आईसीटी की परीक्षा में भूमिका बतलाइए। आईसीटी, आईसीटी जो होता है उसका पेपर में, परीक्षा में क्या भूमिका होती है, क्या रोल रहता है, वो बतलाइए। मूल्यांकन के उद्देश्य बतलाइए, मूल्यांकन के क्या उद्देश्य हैं वो समझाइए। मूल्यांकन एवं आकलन में अंतर स्पष्ट कीजिए, मूल्यांकन में और आकलन में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है, उसको क्लियर कीजिए, स्पष्ट कीजिए। फिर सीसीई, सीसीई है ना, कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग जैसा सीसीई की आवश्यकता महत्व बतलाइए, ठीक, सीसीई की आवश्यकता और महत्व बतलाइए। फिर कंप्यूटर आधारित प्रश्न बैंक से आप क्या समझते हैं, इसके प्रमुख उपयोग लिखिए। कंप्यूटर पर आधारित जो प्रश्न बैंक, क्वेश्चन बैंक होता है, ठीक है, वो यानी प्रश्नों की जो सीरीज होती है उसको पूछा है यहाँ पर कि कंप्यूटर आधारित प्रश्न बैंक से आप क्या समझते हैं, इसके प्रमुख उपयोग, इसका यूज लिखिए, मेन यूज।
बढ़ते हमारी अगली और अंतिम चौथी इकाई की तरफ, विषय आधारित वेबसाइट एवं सॉफ्टवेयर एवं उपयोग। जी हाँ, विषय पर ऊपर आधारित जो वेबसाइट होते हैं, जो सॉफ्टवेयर होते हैं, उनका उपयोग, सॉफ्टवेयर के बारे में यहाँ पर पूछेगा आपको। तो भाई वेबसाइट से क्या मतलब है, परिभाषा लिखिए, व्हाट इज वेबसाइट, वेबसाइट क्या है, वेबसाइट का महत्व बतलाइए, क्या महत्व होता है वेबसाइट का। फिर अब यहाँ पर देखेंगे ऐसी वेबसाइट बताइए, मतलब अभी बहुत सारी वेबसाइट्स होती है जहां से आप फिजिक्स सीख सकते हो, भौतिक शास्त्र सीख सकते हो, रसायन शास्त्र सीख सकते हो, सामाजिक शास्त्र, सोशल साइंस सीख सकते हो। तो इन पर्टिकुलर सब्जेक्ट को, गणित पढ़ने का भी वेबसाइट्स होता है। तो अलग अलग वेबसाइट जहां से आप अलग अलग विषय को पढ़ सकते हो, ट्रेनिंग हासिल कर सकते हो, सीख सकते हो, वो यहाँ पर पूछ सकता है। तो जैसे भौतिक विज्ञान आधारित वेबसाइट एवं सॉफ्टवेयर लिखिए, कोई भी दो जो भौतिक विज्ञान के बारे में बताते हो। फिर मेंडलीफ आवर्त सारणी, मेंडलीफ का पीरियोडिक टेबल जो है आवर्त सारणी के समूहों की कोई दो विशेषताएं लिखिए। फिर रूबी स्टार क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, रूबी स्टार क्या है इसके बारे में पढ़कर जाइए। रूबी स्टार गूगल पे भी सर्च कर लिया मिल जाएगा। एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम एओएस जिसे कहते हैं वो क्या होता है, ठीक है। तो एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है समझाइए। National institute of open school शिक्षा बोर्ड एनआईओएस जिसे कहते हैं, बहुत सारे लोग मतलब प्राइवेट डीएलएड जैसा कुछ होता है ना, बिल्कुल वैसा ही वो भी है। तो national institute of open schooling NIOS शिक्षा बोर्ड को समझाइए क्या होता है, एनआईओएस क्या होता है, ठीक है। फिर उसके बाद मैथ्स आधारित सॉफ्टवेयर के महत्व को समझाइए, मैथ्स बेस्ड, मैथ जहां से ऐसी वेबसाइट जहां से मैथ्स सीख सकते हैं, तो इसमें अथवा में पूछ सकता है जियोब्रा सॉफ्टवेयर, तो जियोब्रा सॉफ्टवेयर वो है जहां से मैथ्स सीखा जा सकता है, तो एग्जाम्पल भी यहीं पर आ गया, ध्यान में रखना। फिर समाज विज्ञान, सामाजिक विज्ञान पर आधारित क्रोमप्रिक्स क्या है, कॉम्प्रिक्स और world world wide telescope software को समझाइए, जो सामाजिक विज्ञान पर आधारित हो, कॉम्प्रिक्स और वर्ल्ड वाइड टेलीस्कोप सॉफ्टवेयर, उसके बारे में बतलाइए। फिर ब्लॉग अथवा ब्लॉग स्पॉट को समझाइए, ब्लॉग या ब्लॉग स्पॉट क्या होता है, ब्लॉग मतलब जहां पर लेख लिखा जाता है, ठीक है, अपने विचार प्रकट किए जाते हैं, तो ब्लॉग अथवा ब्लॉग स्पॉट क्या है इसे समझाइए। और अंतिम में शैक्षिक सॉफ्टवेयर क्या है विवेचना कीजिए, है ना, शैक्षिक सॉफ्टवेयर यानी कि एजुकेशनल वेबसाइट क्या होती है, एजुकेशनल सॉफ्टवेयर क्या है, ये आपको पूछ सकता है। तो स्टूडेंट्स ये हो गए चारों इकाइयों के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर है, प्रश्न यानी ये क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है, गेस क्वेश्चन की तरह है, मॉडल प्रश्न पत्र की तरह है। ये क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले आप परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो पहले इनको ही पढ़िए, याद रखिएगा, ठीक है, इनको जरूर पढ़कर जाइएगा, इन्हें क्वेश्चन को पहले तैयार कीजिए फिर जाकर लिखिए। इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, गारंटेड है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद है आपको सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो है आप याद करेंगे, पढ़ेंगे इन्हें और परीक्षा में लिखकर अच्छे अंक हासिल करेंगे। उसके बाद आके आप कमेंट कीजिएगा कि हाँ सर समझ में आया और ये क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आए, कितने परसेंट क्वेश्चन आए, ध्यान रखिएगा, ओके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक देखते रहिए हमारे चैनल study class, playlist चेक करना, प्लेलिस्ट में आपको मैराथन लेक्चर मिल जाएगी इस विषय के, ओके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, गुड नाइट।